नमस्ते, कैसे हो आप सब? अच्छे हो? अच्छे हो या नहीं हो? कमेंट सेक्शन में मेरे इस सवाल का जवाब ज़रूर देना, है ना। अब आज मैं आ गई हूँ आपके सभी सवालों का जवाब दे। अब मैं आ गई हूँ आपके मन में जितनी भी आशंका है, शंकाएं हैं, उनको दूर करने के लिए। अब मैं आ गई हूँ आपके बारे में हर कुछ बताने के लिए। आखिरकार आपके और आपके person की लाइफ में क्या चल रहा है, आपके और आपके पार्टनर एक दूसरे के बारे में क्या सोचते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। हरे कृष्णा। एंजल्स, अच्छा, एंजल्स का नाम लेते ही आपके person की एनर्जी मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी वीक पड़ गई है। कोई बात नहीं, फिर भी रीडिंग को प्यार ज़रूर देके जाइएगा। My goodness, thank you so much, thank you so much. Angels का शुक्रिया अदा। एंजल्स, हमें आज की रीडिंग के बारे में गाइडेंस दीजिए। क्या सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं आपके person, क्या सोच रहे हैं? एक सुरक्षा कवच सा दिखाई दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। जो है ना वो आपको दिख नहीं रहा है, और जो आपको दिख रहा है ना वो है नहीं। ओ my goodness, ध्यान से देखिए क्या चल रहा है यहाँ पे। क्या चल रहा है यहाँ पे। मुझे तो देखिए साफ-साफ एनर्जी नज़र आ रही है। ऐसा लग रहा है कि आपके जो person है ना, उनको दर्द बहुत हो रहा है, पेन बहुत ज़्यादा गहरा है, इतना गहरा है कि ये person अपने मुंह से उसको बयान नहीं कर सकते। It hurts, it really hurts. इनको ना मैं बहुत ज़्यादा अकेला देख रही हूँ। मुझे लगता है कि हो सकता है कि इनके आसपास बहुत सारे लोग हों, इनके आसपास बहुत ज़्यादा शोर हो, इनको संभालने वाले बहुत सारे लोग हों, बहुत सारे लोगों को वो जानते हों, ठीक है, बहुत सारे लोगों को वो देखते हों, लेकिन एक कहते नहीं है आपके person को एक फीलिंग ऑफ कंप्लीटनेस नहीं आ रही है।
मतलब बहुत अधूरा महसूस कर रहे हैं। इनको तो इनफैक्ट ऐसा लगने लगा है कि ये आपके बिना बिल्कुल भी जी नहीं पाएंगे। देखिए आपके person ना चाहे आपसे कितना भी मुंह फेरे, मैंने कहा ना इनके अंदर बहुत दर्द भरा हुआ है जो किसी को नहीं दिखाई देगा, लेकिन जिसका इनसे दिल से कनेक्शन है, जिसका इनका बहुत ज़्यादा डीप लेवल का कनेक्शन है, उनको समझ आएगा, उनको पता चलेगा कि आखिरकार क्या हो रहा है यहाँ पे, आखिरकार कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपके person के अंदर बहुत ज़्यादा तबाही मचा रही है, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपके person के अंदर बहुत ज़्यादा हलचल मचा रही है, हलचल दे रही है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको समझ आएगा कि फालतू की चीज़ों पे ध्यान ना दे के, देखिए कहते नहीं है गरजते बादल बरसते नहीं हैं। आज उसका परफेक्ट एग्जाम्पल, मुझे ऐसा लगता है कि आज किसी ना किसी तरीके से आपकी जीत हुई है, कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ या तो आपको मिली है या तो कुछ ना कुछ आपको गुड न्यूज़ मिलने वाली है। जो बोलते रह जाते हैं ना वो बोलते ही चले जाते हैं। कहने का मतलब यह है जो ये person ना इतना सब कुछ बोल के गए, जो ये person हो सकता है कि आपको ताना मार के, आपको बहुत बोल के, आपको बहुत रुला के चले गए, आपको पूरी तरीके से पागल करके चले गए, आपको हर तरीके से अपने से दूर करने की कोशिश कर रहे थे आपके person. तो ऐसा लग रहा है कि ये जो है ना अब अपना दर्द छुपा रहे हैं, ये जो है ना कुछ बोलने से बच रहे हैं, ये जो है आपसे दूर दूर रहने की कोशिश कर रहे हैं, अपना जो पेन है ना वो आपको दिखा नहीं रहे हैं। दुनिया की नज़र में ये person हमेशा हंसता खेलता दिखाना चाहते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये ना लोगों के सामने अपनी धौंस बनाए रखना चाहते हैं। ये अपने आप को वीक नहीं दिखाना चाहते, ये अपने आप को कमज़ोर नहीं होने देना चाहते। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो पता चलेगा यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं ना वो छोटी मोटी नहीं है, जो भी चीज़ें हैं वो देखने लायक नहीं है, जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे आपको मैं क्या बताऊं कि कितना ज़्यादा ये person अपने पेन को छुपा रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि अपने पेन को छुपा के उसको नज़रअंदाज करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे तीन सर्कल बन चुके हैं और तीनों का ही यहाँ पे कनेक्शन है। जो हालत आपके person की एक साल पहले थी वही हालत आपके person की छः महीने पहले थी, और करंटली मुझे ऐसा लगता है कि इनकी कोई चोरी पकड़ी ना जाए तो इनकी खूब कोशिश है, ज़ोरों शोरों से लगे हुए हैं कि किसी भी हालत में इनसे कोई आगे ना निकल पाए, किसी भी हालत में इनकी ओर कोई उंगली ना उठा पाए। तो अपने आप को बचाने के लिए, अपनी सुरक्षा कवच को बचाने के लिए ही ये person इस तरीके से अनअवेलेबल होके दिखा रहे हैं। यही आपके person की बात कर रही हूँ, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन आपके पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर ना एक चीज़ से जुड़ा हुआ है, वो हो आप।
बिलीव मी और नॉट, मुझे लगता है कि ये person प्यार में इतना ज़्यादा डूबे हुए हैं कि अभी भी आपका सेपरेशन इनको ताज़ा लगता है। इनके घाव अभी तक भरे नहीं हैं, इनके घाव अभी तक भरे नहीं हैं। इनफैक्ट ये जो person है ना, ये मौका ढूंढते हैं, ये चाहते हैं कि लोग आपके बारे में इनसे पूछें। ये कहीं पे भी जाते हैं, अगर आपको ऐसा लगता है ना कि आपके बारे में बात करना अवॉइड करना चाहते हैं, ये आपकी गलती है। ये तो चाहते हैं इस समय, करंट फीलिंग्स बताऊं इनकी, this person wants कि ये ना ऐसा दिखाएं सबके सामने, या फिर सबको ये पता हो कि आप उनसे जुड़े हुए हो, सबको ये पता हो, सब इस चीज़ से वाकिफ़ हो कि आप उनके पार्टनर हो। ये एक तरीके से ना एक रिकग्निशन लेना चाहते हैं। इनका बस चले तो ये दुनिया के सामने ऐलान कर दे कि आप उनसे जुड़े हुए हो। और इनफैक्ट इस चीज़ को अभी छुपाते छुपाते ऐसा लग रहा है कि ये सबके सामने सिर्फ ये दिखाना चाहते हैं, सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ ये कर रहे हैं, अपने हाथ पैर मार रहे हैं अपने प्यार को जीतने के लिए। लेकिन अभी इस समय अपने प्यार को ये अपना क्यों नहीं रहे, इस बात का मैं जवाब लेना चाहूँगी। एंजल्स में बताइए, अपने प्यार को क्यों नहीं अपना रहे हैं, ये एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे हैं, कबूल क्यों नहीं कर रहे हैं अपनी गलतियाँ। एक तरीके का डर है, जैसे कहते नहीं, एक बहुत हाई पोजीशन पे पहुंचने के बाद, एक, एक जने के साथ बहुत ज़्यादा करीब से रहने के बाद, एक जने के साथ बहुत ज़्यादा क्लोजली रहने के बाद एक डर आ जाता है ना मन में कि हम अलग ना हो जाएं, हम जुदा ना हो जाएं, हमें ऐसा ना हो कि बहुत हर कोई अलग कर दे, हमें ऐसा ना हो कि कोई भी इंसान आकर अपने से दूर कर दे, है ना, होता है ना। वही हाल इस person का है। ये दुनिया के सामने आपको अपनाते इसलिए नहीं है, आपका हाथ पकड़ने से ये डरते नहीं हैं, लेकिन इसको अभी तक ये हमेशा अंडर the sheets रखना चाहते हैं। एक दिल की बात, इनको ऐसा लगता है ये पर्सनल है और इस पे बात करने का सबको हक नहीं देना चाहते, उस पर गॉसिप करने का सबको हक नहीं देना चाहते। मुझे ऐसा लगता है कि हाल फिलहाल में आपने अपने person का टेम्पर देखा है, या तो सोशल मीडिया पे या कहीं पे भी आपने देखा इनको कुछ ऐसे उल जलूल बातें करते हुए जिससे आपका मन बिल्कुल खट्टा हो गया है। तो मैं एक चीज़ बता दूं, ये जो आपके person का जो प्यार है ना और ये जो सेपरेशन है, वो एक्सप्रेस करने के तरीके से नहीं, ये भड़ास में निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। ये एक्सप्रेस करने के तरीके से नहीं, ये ऐसा लग रहा है कि चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही हैं, चीज़ें बहुत ज़्यादा हाथ से जा रही हैं, चीज़ें उनके काबू में नहीं है। ऐसा लग रहा है भड़ास निकाल कर। ये पता है आपको इनडायरेक्टली क्या दिखाना चाहते हैं? मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपकी हाल फिलहाल में बात हुई है या जब भी आखिरी बार बात हुई है तो आपको ऐसा लगा होगा, नो डाउट आपको ऐसा बहुत बार लगा होगा कि ये person आपसे दूर दूर रहते हैं या आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं या आपको ये हमेशा रुलाते रहते हैं। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, आपकी खुशियों की चाबी सिर्फ और सिर्फ आपके पास है <clears throat> और किसी के भी पास नहीं। आपकी खुशियों की चाबी सिर्फ और सिर्फ आपके ही पास है। आपकी खुशियों की चाबी आपके person के पास नहीं है, क्योंकि ऐसा मुझे लग रहा है ना, ये person आपके ऊपर गुस्सा कर करके, आपसे बुरी तरीके से बर्ताव करके, पता है क्या बोलना चाहते हैं कि आप इनकी बात को नहीं समझ रहे हो कि इनके मन में अगर इतना गुस्सा है, इसका मतलब कोई चीज़ इनको बहुत ज़्यादा बुरी लगी है, इसका मतलब कोई चीज़ इनके जहन में इस तरीके से आ गई है कि वो उसको let go नहीं कर पा रहे हैं। इसका मतलब कि उनके ज़िंदगी में ना जो भी चीज़ें हैं, उनकी ज़िंदगी में जो भी चीज़ें अभी तक हैं, वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपसे जुड़ी हुई है। और ये फ्रस्ट्रेशन भी इसलिए ही निकल रही है, ये डर भी कहीं ना कहीं इसी वजह से है, ये चीज़ इसी वजह से ही है क्योंकि ये आपको अपना बनाना चाहते हैं, आपके लिए केयर करते हैं, ये किसी तरीके से चाहते हैं कि आपका मिलन हो जाए, मिलाप हो जाए, लॉन्ग टर्म आप स्टेबिलिटी एक कर लो ऐसे जिस रिश्ते में ना कोई एंड ना हो। इसीलिए ये person आपके साथ रिलेशनशिप में आने के लिए कंफर्टेबल नहीं है। एक ऐसा रिश्ता चाहते हैं, चाहे वो पति पत्नी का, माँ बाप का, कोई ऐसा रिश्ता जिसमें बहुत ज़्यादा फाइनलिटी हो, कोई ऐसा रिश्ता जिसमें बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी हो, कोई ऐसा रिश्ता जिसमें हर तरीके से मतलब ऐसा लगे कि चारों तरफ से आपके लिए कोई है, चारों तरफ से आपके लिए कोई ना कोई है। समझ रहे हैं? आपका हाथ थाम लेना चाहते हैं, टेम्प्रेरी चीज़ें ये नहीं चाहते हैं किसी भी हालत में, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों के बीच ना इनका जो टेम्पर है वो भी एक बहुत बड़ा इशू बना है, ऐसा लगता है। कुछ तो चीज़ है उन्हीं से रिलेटेड जो यहाँ पे बहुत बड़ी इशू बनी है, बहुत बड़ी बात बनी है। हो सकता है यही सारी मुसीबत की जड़ हो, मुझे तो ऐसा लग रहा है, ठीक है। सच्चाई क्या है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। क्या ये रीज़न सही है? क्या हो सकता है कि उनका जो गुस्सा है वो आपके लिए सबसे बड़ी मुसीबत की जड़ है? देखो मुझे ऐसा लग रहा है, इस एनर्जी से ये भी लग रहा है, आप इस समय पता है क्या सोच रहे हो? आपकी ज़िंदगी में मैंने कहा ना कोई गुड न्यूज़ या कोई ट्विस्ट एंड टर्न आने वाला है या आ चुका है गुड न्यूज़, आपको वो गुड न्यूज़ मिली भी है, कुछ ना कुछ आपके फेवर में हुआ भी है, लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि आप खुश क्यों नहीं हो? ये सवाल आप खुद से पूछ रहे हो। आपको ऐसा लग रहा है कि आपके person से आपको वो चीज़ शेयर करनी थी। देखो ना डेथ का card, you are not ready to release. आप इस चीज़ को रिलीज़ ही नहीं कर पा रहे हो, आपको किसी भी तरीके से आपके person की प्रेजेंस चाहिए। ऐसा लग रहा है कि आप सोच रहे हो कि इस खुशी को बताने के लिए ही उनको कॉल कर दूं, या फिर ये person खुद ही आपसे आके पूछ ले कि क्या हुआ, क्या हाल है, क्या है, क्या चल रहा है तुम्हारे मन में, क्या चल रहा है तुम्हारे जहन में। आप ऐसा कुछ चाहते हो अपने person से, ठीक है, डेफिनेटली आप ऐसा कुछ चाहते हो और इसी वजह से मुझे लग रहा है ना कि जब जब ये आपकी लाइफ में नहीं होते, आपको कोई भी खुशी है या कोई भी दुख है या कोई भी गम है, जब शेयर करने का मन करता है ना, तो आपका ये मन ज़रूर करता है, आपका ये मन ज़रूर करता है कि, कि ये person आपके पास हो। मुझे लगता है खुश होकर भी आप अपनी खुशी को सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे हो। जब तक आपके मन से निकल के जाएगी नहीं वो बात और इस person तक पहुंचेगी नहीं ना, आपको बहुत अधूरा अधूरा सा फील हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि कोई आपके आसपास नहीं है। और in fact miserable changes and endings, मतलब आपके पास सब कुछ होके भी आप अपनी हालत इतनी ख़राब कर रहे हो कि ऐसा लगता है कि सिचुएशन बहुत ही मिजरेबल है, सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, सिचुएशन बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल है, आउट ऑफ your hands है, जबकि एक्चुअल में रियलिटी नहीं है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि रियलिटी में it's your choice. आपने खुद को ऐसे पिंजरे में बंद कर दिया है जहां आपने खुद ही सोच लिया है कि चारों तरफ बहुत ज़्यादा अंधेरा है, चारों तरफ बहुत ज़्यादा काला काला पानी है और आपको ऐसा लगता है कि दुनिया में ऐसा ही हो रहा है। आपको ऐसा लगता है दुनिया में अगर जीतना है ना तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से आपको आपके person का साथ चाहिए। ऐसा लगता है कि आप चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आप अपनी डिवाइन जो एनर्जी है उससे कन-, मतलब कनेक्ट नहीं कर पा रहे हो। The magician, charismatic and renderers love. See what you are expecting from your person की आप दोनों की एक अलग सी दुनिया हो जहाँ पे आप दोनों खूब काम करो, खूब काम करो, खूब मेहनत करो, खूब सब कुछ करो। फिर यहाँ पे ना खुद ही खुद आप समझो एक दूसरे की बात को, ठीक है, और दोनों ही कोशिश करो आगे बढ़ने की, दोनों ही कोशिश करो एक दूसरे को समझने की। देखो इस person की तरफ से क्या आने वाला है मैं आपको बताती हूँ। पहली चीज़ तो ये, ऐसा लगता है कि ये अपनी अबंडेंस को, अपने पेन को ना, ये अपने आंसुओं को बाहर निकालना चाहते हैं। बहुत टाइम से ये अपने आप को रोक के रख रहे हैं, बहुत टाइम से इन्होंने अपने आप को खुद को बांध रखा है, इन्होंने खुद को बाउंड कर रखा है, जिसकी वजह से इनको ऐसा लगता है कि ये अपने साथ सही नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से इनको ऐसा लगता है कि ये अपने साथ जस्टिस नहीं कर रहे हैं। सिर्फ डर डर के, डर डर के अगर ये नहीं करेंगे ना चीज़ों को, तो इनको ऐसा लगता है इनका दिल ना अंदर ही अंदर तड़प तड़प के, तड़प तड़प के दम अपना खुद ही घोट रहे हैं। तो इनको चाहिए freedom. They want to release these feelings with you, they want to release their energies, they want to tell you कि how they feel right now, they want to let you know कि ये आपको क्या मानते हैं और अपनी लाइफ में कौन सी पोजीशन देना चाहते हैं। अपनी लाइफ में ये आपके लिए ना झुकने के लिए तैयार है। अपनी लाइफ में मुझे ऐसा लगता है कि आपके लिए ना ये सोच रहे हैं कि किसी भी हालत में ये आपको लेट गो नहीं करने देना चाहते, किसी भी हालत में आपको अपनी लाइफ से दूर नहीं देना चाहते, जाने देना चाहते, किसी भी हालत में आपको अपने आप से दूर महसूस नहीं कर सकते, because they are not okay, they are not okay, they are not okay with the fact कि खुश नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी खुश नहीं है। इनका ये है, इनका मन ये है कि आपको अपना बना ले, इनका मन ये है कि आपको अपने पास रख ले, इनका मन ये है कि आपको किसी भी हालत में खुद से दूर नहीं जाने दे, आपको किसी भी हालत में अपने से जुदा होने ही ना दे। पूरी तरीके से इनका ये मन है कि आप इनकी लाइफ में रहो, इनकी लाइफ में हमेशा रहो और कभी भी इनसे मुंह ना फेरो, कभी भी इनसे दूर ना जाओ, ठीक है। कभी भी ऐसा ना हो कि आपके बारे में सोचते हुए बस इनको ऐसा अफसोस हो कि काश थोड़ी बहुत हिम्मत दिखा ली होती तो फिर आज सिचुएशन अलग होती। तो उस चीज़ को ये अवॉइड करना चाहते हैं। इनके दिल की आग बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई है। हाल फिलहाल में मुझे ऐसा लग रहा है कि इन्होंने सोच लिया है कि आपके सामने अगर ये नहीं झुकेंगे, प्यार के सामने झुकना उठना नहीं होता, बस ये होता है इफ़ यू लव समबडी आप उनके लिए हमेशा प्रेजेंट होते हो। इफ़ यू लव समबडी आपको ऐसा लगता है कि इस इंसान का साथ देना ही चाहिए। इफ़ यू लव समबडी ऐसा होता है कि धीरे धीरे आपके person के अंदर ना आप चेंजेस देखोगे। जो अड़ियल, जो अकड़ो नेचर है ना इस person का, उसमें आप धीरे धीरे सुधार देखोगे, उसमें आप एक एक फ्लो ऑफ एनर्जी देखोगे जहाँ ऐसा लगेगा कि आ, ये person अपने दिल की धुन के अकॉर्डिंग जा रहे हैं। जो इनके दिल से धुन निकल रही है, जो प्यारी प्यारी चीज़ इनके अंदर से निकल रही है ना, वो कहीं ना कहीं ऐसी है कि आपके दिल तक पहुंचेगी। मतलब अपनी दिल की बात को, अपने दिल की जो रियलिटी है ना, वो आपको दिखाएंगे, चाहे ये किसी को अपने दिल की सच्चाई दिखाएं चाहे ना दिखाएं, ठीक है। एक कार्ड और लेते हैं, मतलब बहुत फ्रूटफुल होने वाला है। Eight of cups, cross roads and emptiness. देखो इस समय आपके person की यही हालत है। अभी आपको इस पल में लग रहा है क्योंकि अभी तक बात नहीं हुई है ना, अगर आप दोनों को ये लग रहा है इस समय, आपको तो लग ही रहा है कि आपको छोड़ के गए हैं, प्लस इस person को भी ऐसा लग रहा है कि ना हमारी अब अनबन हो गई है, हमारी चीज़ें ना बहुत ज़्यादा अलग हो गई हैं, हमें एक दूसरे से दूर जाना है, हमें एक दूसरे से अलग जाना है, किसी भी हालत में हमें एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना है, किसी भी हालत में हमें एक दूसरे को लेट गो नहीं करना है, किसी भी हालत में हमें ये नहीं करना है कि गेटिंग इट? किसी भी हालत में हमें एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना, एक दूसरे से दूर एक दूसरे को जाने ही नहीं देना है, ठीक है। अब पूरी पूरी कोशिश रहेगी, पूरी की पूरी कोशिश यहाँ पे दिखाई दे रही है कि this person is going through a lot of changes. बहुत ज़्यादा खालीपन है, बहुत ज़्यादा एम्प्टीनेस इनको फील हो रहा है, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि इतने सारे ऑप्शंस में से इन्होंने आपको चुना, इन्होंने कभी माना ही नहीं कि आपके अलावा किसी और के साथ सेटल हो, और वही इंसान इनसे दूर जा रहा है, तो एक तरीके से बर्दाश्त कर पाना मुश्किल है। तो यह है आपके person की current energies. Let's see what will happen in future. इस रीडिंग को प्यार ज़रूर देना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक है, देख के ज़रूर जाना। मिलूंगी अगली रीडिंग में एक न्यू एनर्जी के साथ। Take care, God bless you, bye bye.